हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ एकदम से बढ़िया स्नैक्स रेसिपी, जिसे देखते ही आप ज़रूर बनाएंगे। ये आप खाने में भी बहुत टेस्टी, ना समोसा है ना कचौरी है। तो चलिए बनाते हैं। नाश्ता बनाने के लिए हमें चाहिए दो उबले हुए आलू। यहाँ पर दो उबले हुए आलू लिए हैं, ये ठंडे हो गए। उसके बाद हमने इसका छिलका उतार लिया है। इसको हम इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे। आप चाहे तो इसे अच्छे से मैश भी कर सकते हैं। इसमें कोई भी बड़ा पीस आलू का नहीं रहना चाहिए। इस तरह से हम अच्छे से इसको मैश कर लेना। यहाँ पर हमारे दोनों आलू अच्छे से कद्दूकस हो गए हैं। इसको हम कद्दूकस करने के बाद एक साइड रखते हैं, आगे की तैयारी करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया एक प्याज मीडियम साइज़ का, दो हरी मिर्च, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ और एक इंच अदरक का टुकड़ा, और इन सबको हम काट लेंगे। यहाँ पर प्याज को बारीक कट कर लिया है और हरी मिर्च और लहसुन अदरक को मैंने इस तरह दरदरा सा पीस लिया है। इसको भी हम एक साइड रखते हैं। उसके बाद चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर हमने एक पैन लिया है, उसमें एक चम्मच यहाँ पर घी का ऐड किया है। जैसे ही हमारा घी गर्म होगा उसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा का। जीरा हमारा जैसे ही चटक जाएगा उसमें हम डाल देंगे आलू जो हमने कद्दूकस करके रखा था। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इसे दो तीन मिनट तक लगातार चलाते हुए पकाएंगे, जब तक कि इसका अच्छे से मॉइस्चर है जो सूख ना जाए। आलू के अंदर कोई भी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। इसमें हम डाल देते हैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो हमने पेस्ट बना के रखा था वो डाल देते हैं, उसको भी साथ में भून लेते हैं। यहाँ पर हमें इसे देखिए डो की फॉर्म में ना आ जाए जब तक इसे लगातार चलाना है। देखिए तीन चार मिनट बाद ही आलू हमारा अच्छे से पक गया। इसको हम अलग से एक बर्तन में निकाल लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर लेंगे हम घी दोबारा से पैन में दो चम्मच के करीब। जैसे ही हमारा घी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा उसमें हम डाल देते हैं तीन चौथाई कटोरी भर करके सूजी। ये हमने बारीक वाली सूजी ली, आप चाहे तो मोटे वाली सूजी भी ले सकते हैं। मोटे वाली सूजी में क्या होगा कि थोड़ा पानी की मात्रा ज़्यादा लगेगी। यहाँ पर इसे हमें लगातार लो फ्लेम पर दो तीन मिनट के लिए भूनना, इसे हमें कलर चेंज नहीं करना है। और दो तीन मिनट बाद इसके अंदर हम डालेंगे पानी। यहाँ पर पानी हमें एक कटोरी भर करके लेना है। जितनी सूजी ली थी उससे थोड़ा सा ज़्यादा ही पानी लगेगा। इसे हम लगातार चलाते हुए पकाएंगे। इसे गैस की फ्लेम को यहाँ पर हमें लो टू मीडियम रखना है और जब तक चलाना है जब तक ये अच्छे से पैन को ना छोड़ दे। देखिए यहाँ पर ये अच्छे से डो की फॉर्म में आ गया है। सिर्फ इसको चार मिनट ही लगे लगातार इस तरह। इसको भी हम उसी बर्तन में निकाल लेते हैं। यहाँ पर आलू और सूजी को अब हम यहाँ पर सूजी और आलू दोनों अच्छे से गर्म हैं, इनको हम स्पैचुला की सहायता से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी भी गर्म है, जब तक कि ये थोड़ा ठंडा ना हो जाए। यहाँ पर हमारा आलू और सूजी अच्छे से ठंडा हो गया, इसको हम हाथ से अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरह से दबा के हमें आटे की तरह कर लेना है। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें प्याज जो हमने बारीक कट करके रखे थे। इसकी जगह पे आप और भी सब्जियां यूज कर सकते हैं। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब यहाँ पर कसूरी मेथी, आधा चम्मच यहाँ पर चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच ही यहाँ डालेंगे नमक का। आप नमक अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इसमें चाहे तो आप और भी मसाले ऐड कर सकते हैं।
अब सारे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो गए हैं। यहाँ पर देखिए ये आटे की तरह जिस तरह डो बनता है वैसे ही बनकर तैयार हो गया है। अब हम हाथों को धो लेते हैं और इसको हम अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे और इस तरह से हम छोटे छोटे पेड़े की तरह बना लेंगे। जो भी शेप देना चाहे आप दे सकते हैं। यहाँ पर देखिए साइज़ ज़्यादा बड़ा मत करिए छोटा छोटा ही करिए और इसको हाथों की मदद से थोड़ा सा हथेली से दबा दीजिए। इसी तरह से हम बाकी के सारे पेड़े भी बना लेंगे। यहाँ पर देखिए सारे के सारे पेड़े बनकर तैयार हो गए। एक कटोरी सूजी और दो आलू थे, इससे इतना सारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ। अब यहाँ पर हम फ्राई करते हैं इसको। यहाँ पर तेल हमें ज़्यादा गर्म रखना है, मीडियम टू हाई रखिए और इसको हम इस तरह से धीरे धीरे डाल दीजिए। एक पैन में जितने भी आ सकते हैं आप उतने डाल दिए। यहाँ पर देखिए एक बार में सात आ गए हैं। हमारा नाश्ता एक साइड से पक गया है, इसको हम दूसरी साइड इस तरह से पलट देंगे धीरे से और इसी तरह से हम सारे के सारे नाश्ते पलट देंगे। जैसे को चेक कर लीजिए कि एक साइड से पक गए हैं या नहीं। जैसे ही एक साइड से पक गए हैं इसको हम पलट देंगे और इसी तरह से हमें दोनों साइड पकाने में इसको लगभग तीन से चार मिनट लगे हैं और ये अच्छे से पक कर तैयार हो गए। ये बढ़िया सा नाश्ता बनकर हमारा तैयार हो गया है। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से एकदम से सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं और इसी तरह से आप बाकी के नाश्ते भी बना लेंगे हम। यहाँ पर अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और देखिए यहाँ पर हमारे सारे नाश्ते बनकर तैयार हो गए। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा यहाँ पर चाट मसाला जो है स्प्रिंकल कर दिया है। चाट मसाला चाहे तो आप इसमें मसालों में भी ऐड कर सकते हैं।
तो लीजिए, हमारा टेस्टी टेस्टी नाश्ता और स्नैक्स बनकर तैयार हुआ। इसे आप चाय के समय पे बनाइए या सुबह की नाश्ते में बनाइए, जब भी आपकी मर्ज़ी है बनाइए, खाइए और उसके बाद मेरे साथ शेयर कीजिए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। Thank.